Welcome to our YouTube channel travel with Aarti and Gaurav और मैं हूं आपका होस्ट गौरव। तो आज हम अभी हम Pushkar के ट्रिप पे आए हुए हैं और अभी हम यहाँ पर गुलाब के फार्म हाउस पे आए हुए हैं। यहाँ पर गुलाबों की खेती होती है। और ये देखिए, ये लाल गुलाब है, ये इनको देसी गुलाब भी बोलते हैं। इसमें इसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है और बेसिकली ये वाले जो गुलाब हैं इसको डेकोरेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और गाइस ये हैं गुलाबी रंग के गुलाब। इन गुलाबों से गुलकंद बनाई जाती है और Pushkar गुलकंद बनाने के लिए मशहूर है। तो आप हमें बताएंगे कि ये जो गुलाबी गुलाब है, आप कह रहे हैं कि इसकी गुलकंद बनती है, तो थोड़ा इसके बारे में बताएंगे हमें आप?
जी सर। हाँ सर, इससे क्या ये पत्तियाँ तोड़ा जाता है इतने से और इन तो एक बड़ी मशीन आता है, इसमें दबाते हाथ से टूटा जाता है।
अच्छा। अच्छा, कूटा जाता है उससे, ठीक है।
हाँ जी, बिल्कुल जैसे बारिश हो जाता है, फिर चार पाँच दिन भी इसको दबाते भिगोते रखना पड़ता है, फिर इसमें चीनी मिलाना पड़ता है अपन को।
जी। जी। अच्छा, चीनी मिलाना पड़ता है उसमें, ठीक है।
हाँ जी, चीनी मिलाते टूटते दस पंद्रह दिन दबाते रखते, फिर बाद में इसको यूज़ करा जाता है,
और फिर उसकी गुलकंद बन जाती है फिर ये।
गुलकंद बन जाता है सर।
जी, ठीक है।
जी सर।
तो ये इन्होंने बताया कि गुलकंद कैसे बनती है। और चलिए हम आपको और भी यहाँ पे जो यहाँ पे ये उगाते हैं उसके भी हम आपको विज़िट कराते हैं। और ये मेरे मिर्ची का ना,
हाँ जी।
ये देखिए हरी मिर्च का पौधा। एक बात है गाइस, यहाँ पे आके एकदम प्रकृति के नज़दीक आके एकदम दिल को जो सुकून मिलता है वो इस वक्त हम लोग इस चीज़ का एहसास कर रहे हैं। फार्म पे ये नींबू का पौधा, नींबू का, बल्कि रादर मैं इसको नींबू का पेड़ ही कहूँगा। देखिए कितने सारे नींबू इसमें आ रहे हैं।
यहाँ पर इन्होंने खूबसूरत गेंदे के फूलों की भी खेती की हुई है। जैसे कि हम सब जानते हैं कि हमारे मंदिरों में हम भगवान को अक्सर गेंदे के फूल और मालाएं अर्पित करते हैं।
उम्मीद है आपको आज का हमारा वीडियो बेहद पसंद आया होगा। जैसे कि हमने देखा कि Pushkar सिर्फ एक तीर्थ स्थान ही नहीं है, ये खुशबू की नगरी है, जहाँ से खुशबू का भी व्यापार होता है। यहाँ पे खूबसूरत गुलाबों के बगीचे हैं और खूबसूरत फूलों के बगीचे हैं, जिन्हें आकर आप यहाँ पर देख सकते हैं।